दोस्तों javascript के इस फ्री कोर्स में आप सबका स्वागत है, जहां पर आज हम सीखेंगे program to add two numbers using JavaScript. Normally on screen आप देख पा रहे हैं कि मैंने यहाँ पे दो इनपुट्स ले रखे हैं, जहाँ पे एक मुझे गाइडेंस मिल रहा है कि यहाँ पे मुझे फर्स्ट वैल्यू डालना है और दूसरे पे डालना है सेकंड वैल्यू, और जैसे मैं एडिशन पे क्लिक करूंगा तो उन दोनों का ऐड आ जाएगा। तो बेसिकली हम क्या करते हैं, यहाँ पे आते हैं फर्स्ट वैल्यू पे और मैंने यहाँ पे लिखा फर्स्ट वैल्यू है हमारी 850 या 85 डाल देते हैं, और यहाँ पे डाला मैंने 15, वैसे यहाँ पे आ जाएगा 100। इसके अलावा कोई और वैल्यू डाल के देखते हैं, तो मैंने यहाँ पे डाला 160 और मैं यहाँ पे डालता हूँ 140 और मैंने किया एडिशन पे क्लिक, तो यहाँ पे वैल्यू आ गई 300। तो इस तरीके से हम एडिशन का प्रोग्राम यहाँ पे यूज कर रहे हैं। अब ये कैसे वर्क करता है सबसे पहले इसको समझते हैं। नॉर्मली ऑन स्क्रीन आप देख पा रहे हो कि मैंने यहाँ पे program to add two numbers का जो प्रोग्राम है, जो कोड है, वो यहाँ पे लिखा हुआ है। अब जरूरी है कि पहले आप इस कोड को समझें, उसके बाद हम इसे कोड करेंगे और विद प्रैक्टिकल करके देखेंगे इसका प्रॉपर एग्जीक्यूशन। सबसे पहली चीज यहाँ पे दो पार्ट है, एक है यहाँ पे स्क्रिप्ट पार्ट जिसमें हमने बैकएंड कोडिंग की है, और एक है हमारा यहाँ पे एचटीएमएल पार्ट जिससे आपको फ्रंट में इनपुट वगैरह दिख रहा है। ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पे हमारे पास दो इनपुट है, एक इनपुट है जिसमें हम पहली वैल्यू लेंगे, दूसरे इनपुट है जिसमें हम दूसरे वैल्यू लेंगे। तो ये रहा इनपुट वन और ये है इनपुट टू। दोनों का जो टाइप है वो लिखा है मैंने टेक्स्ट, और उसमें इंडिकेशन देने के लिए कि यहाँ पे फर्स्ट वैल्यू डालनी है सेकंड वैल्यू, उसके लिए हमने यूज किया प्लेस होल्डर का। ठीक है, और इस इनपुट से मुझे वैल्यू ट्रांसफर करनी है, कहाँ पे ट्रांसफर करनी है, अपनी javascript में, जिसके लिए हमने यहाँ पे आईडी का सहारा लिया है। बेसिकली जो हम javascript में कोड करेंगे और जो वैल्यू आप इनपुट से उठाओगे तो उसे वो आइडेंटिफाई कैसे करेगा, तो यहाँ पे जो हमने लिखा है आईडी नम वन, इससे ये वैल्यू उठा रहा है यहाँ पे javascript में, और यही सेम चीज होगी यहाँ पे। और इसके बाद हमने एक बटन लगाया जिसपे हम क्लिक करके इस पूरे प्रोग्राम को रन करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे आप नोटिस करो कि मैंने एक वेरिएबल लिया है जो कि है n1, जिसके अंदर पहले इनपुट की वैल्यू को मैंने यहाँ पे स्टोर कराया। आप यहाँ पे देख पा रहे हो num1। उसके बाद फिर मैंने एक वेरिएबल लिया n2, जिसके अंदर मैंने दूसरे इनपुट की वैल्यू को स्टोर कराया है। और इसके बाद मैंने एक वेरिएबल लिया सम, ये जिसमें मैंने n1 के अंदर जो वैल्यू आई और n2 के अंदर जो वैल्यू आई, इन दोनों को ऐड करा दिया। और यहाँ पे document dot get element by ID की मदद से इस वैल्यू को प्रिंट करा दिया। अब एक थ्योरिकल पोर्शन तो आपके सामने है जो मैंने आपको एक शॉर्ट में समझाने की कोशिश की है, और जो थोड़ा सा कंफ्यूजन रह गया होगा ये भी प्रैक्टिकल करते टाइम ये भी क्लियर हो जाएगा। सो मेक श्योर कि आप इस वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए फुल ऑफ इन्फॉर्मेशन होने वाला है। साथ ही एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो बिना किसी देर के शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो नॉर्मली आ जाते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे, जहां पे मैंने कुछ सेट ऑफ कोड लिखे हुए हैं, जैसे कि HTML, हेड, बॉडी और स्क्रिप्ट, और इसमें भी हमने कोई भी प्रॉपर कोड नहीं किया हुआ है, जो कि ऑन स्क्रीन आप देख पा रहे हो। तो सबसे पहली चीज आपको ये समझना है जब भी आप कोई कोडिंग कर रहे होते हो कि आपको उसमें कौन सा काम पहले करना है, कौन सा काम बाद में करना है। सबसे पहली चीज क्या है कि मुझे यहाँ पे दो इनपुट लाने और यहाँ पे एक बटन डालना है जिस पे क्लिक करने पे एक्शन अटेम्प्ट हो।
तो सबसे पहली चीज जो हमें दिख रही है वो काम करते हैं। तो यहाँ पे आते हैं बॉडी टैग में, यहाँ पे हमने क्या लिखा, इनपुट, और हमने दिया टाइप इक्वल टू टेक्स्ट, ठीक है। और एक और इनपुट ले लेते हैं हम यहाँ पे और कंट्रोल एस करते हैं, यहाँ पे आके रिलोड करते हैं। तो बेसिकली हमें दो इनपुट यहाँ पे मिल गए जो कि ऑन स्क्रीन आप देख पा रहे हो। इसके बाद क्या करना है कि मुझे एक बटन चाहिए जिसपे क्लिक करने पे एडिशन अटेम्प्ट हो। तो यहाँ पे बटन हम डाल देते हैं, मैंने यहाँ पे लिखा बटन टाइप इक्वल बटन, ठीक है। और मैं यहाँ पे डाल देता हूँ एडिशन इस तरीके से, ठीक है। और बटन को हमने किया क्लोज, कंट्रोल एस करते हैं, यहाँ पे आते हैं, कर दिया रिलोड। जैसे मैं रिलोड करता हूँ आप देखो यहाँ पे ये आ गया है एडिशन इस तरीके से। अगर अभी यहाँ पे स्क्रीन मैंने छोटी कर रखी है इसलिए आपको देखने में थोड़ा सा दिक्कत हो रही होगी, अब अच्छे से आ रहा है। अब यहाँ पे जो हमारा फ्रंट पार्ट है वो क्लियर हो गया है। सबसे पहले तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ कि ये जो वैल्यू है, मतलब ये जो इनपुट है, इसमें मैं क्या इंडिकेशन देना चाहता हूँ, इसमें क्या इंडिकेशन देना चाहता हूँ वो लिख देता हूँ। तो मैंने यहाँ पे लिखा place holder equal first value, इस तरीके से मान लो यूजर को मुझे इंडिकेशन देना है। और सेम यही चीज मैं कर देता हूँ यहाँ पे, और मैंने यहाँ पे किया सेकंड वैल्यू। मैं स्क्रीन को थोड़ा सा छोटा करता हूँ, आपको देखने में आसानी होगी। तो ये रहा। फिर हमने किया यहाँ पे कंट्रोल एस, यहाँ पे आए रिलोड कर दिया। तो यहाँ पे एक इंडिकेशन आ गया फर्स्ट वैल्यू और सेकंड वैल्यू का। अब यहाँ पे मेन टर्म आता है हमारा JavaScript कोड, क्योंकि फ्रंट पार्ट सब क्लियर हो गया है। अब हमें जो भी हमारा बैकएंड कोडिंग करनी है वो हम करेंगे। तो यहाँ पे आते हैं JavaScript के लिए स्क्रिप्ट सेक्शन में। सबसे पहली चीज कि आपको पता है कि यहाँ पे मल्टीपल सेट ऑफ कोड होने वाले हैं। एक होगा ए की वैल्यू स्टोर करना है, बी की वैल्यू स्टोर करनी है, फिर सम करना है। तो मैंने आपको बताया था कि जब भी आप मल्टीपल सेट ऑफ कोड लेते हो और उन्हें एक साथ यूज करना चाहते हो तो वहां पे हमें सहारा लेना पड़ता है किसका, फंक्शन का। तो हम यहाँ पे लेंगे फंक्शन। तो यहाँ पे हमने डाला फंक्शन, कीवर्ड डालेंगे सबसे पहले फंक्शन कीवर्ड। इसके बाद मैं यहाँ पे उस फंक्शन का नाम दे देता हूँ। तो मैंने यहाँ पे नाम दे दिया ऐड। इसके बाद करली ब्रैकेट ऑन और करली ब्रैकेट क्लोज। अब यहाँ पे थोड़ा ध्यान देना है। सबसे पहला काम क्या करना होगा मुझे कि इसके अंदर जो वैल्यू लिखेगी वो मुझे उठाना है और इसके अंदर जो वैल्यू है वो मुझे उठाना है। तो सबसे पहले वैल्यू को मुझे यहाँ पे लेना है। तो मैं यहाँ पे एक वेरिएबल ले लेता हूँ। वेरिएबल ले लिया मैंने एन वन, ठीक है, कोई भी वेरिएबल ले सकते हो आप, ए बी सी डी, किसी का नाम जो भी है। तो मैंने यहाँ पे ले लिया एन वन। इस एन वन के अंदर मैं इस फर्स्ट वैल्यू को स्टोर करूंगा। तो वैल्यू को मुझे उठाने के लिए यहाँ पे क्या देना पड़ेगा, document dot get element by ID, और यहाँ पे मैं दूंगा एक आईडी, और उस आईडी के थ्रू मैं इसके अंदर जो भी वैल्यू है उसको उठाऊंगा। तो यहाँ पे वो आईडी क्या होगी, वो आईडी मुझे इस इनपुट में देनी पड़ेगी। तो मैं यहाँ पे आऊंगा इनपुट में और मैंने बोला आईडी इक्वल नम वन, कुछ भी आईडी दे सकते हो आप, और यही आईडी मैं दे देता हूँ यहाँ पे नम वन, कंट्रोल एस किया। अब देखो यहाँ पे पॉइंट को समझना कि मैं क्या कर रहा हूँ, इन दोनों को लिंक कर रहा हूँ। ये जो मेरा ये वाला इनपुट है और ये जो javascript कोड है, इन दोनों को क्या किया मैंने, लिंक कर दिया इस आईडी के थ्रू, देख पा रहे हो आप। और ये क्या कर रहा है, document dot get element by ID, मतलब ये क्या कर रहा है, इसके आईडी के थ्रू ये एलिमेंट को उठाएगा, मतलब जो भी इसके अंदर आप लिखोगे। सेम लाइक मुझे दूसरी वैल्यू भी उठानी है तो मैं यहीं पे आके क्या कर दूंगा, कंट्रोल डी, मैंने क्या कंट्रोल डी, और इस बार मैं वैल्यू स्टोर करा लेता हूँ एन टू के अंदर, एक एन टू करके वेरिएबल ले लिया, इसके अंदर मैं दूसरे वैल्यू उठाऊंगा और यहाँ पे मैंने दिया है आईडी नम वन, यहाँ पे दे देता हूँ आईडी इक्वल नम टू, ठीक है। तो इस वाले इनपुट के लिए हमने क्या आईडी दे दी, नम टू, और यही नम टू हम यहाँ पे लिख देंगे। अब यहाँ पे पॉइंट को समझेंगे आप कि इसकी वैल्यू को हमने स्टोर करा लिया यहाँ पे एन वन के अंदर, इसकी वैल्यू को स्टोर करा लिया एन टू के अंदर। अब यहाँ पे हमें क्या करना है कि इन दोनों का एडिशन करना है। तो यहाँ पे मैं एक और वेरिएबल लूंगा जो कि है सम, एक नाम ले लिया हमने वेरिएबल का, आप सम ऐड जो भी लिखना चाहो लिख सकते हो। और मैंने बोला कि ये जो एन वन के अंदर वैल्यू आई है प्लस कर दो इसको एन टू के अंदर जो वैल्यू आई है उससे, हमने किया ये। और ये करने के बाद मैं यहाँ पे इस वैल्यू को प्रिंट कराना चाहता हूँ, तो मैं इसके लिए दूंगा डॉक्यूमेंट डॉट राइट और यहाँ पे हम डाल देंगे सम, क्योंकि हमने वैल्यू किसमें स्टोर कराई है, एन वन और एन टू की सम में। इतना क्लियर। लेकिन अभी भी आउटपुट नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि यहाँ पे मैं आपको शो करता हूँ, मैं इसको कंट्रोल एस करता हूँ, यहाँ पे मैंने लिखा 45, यहाँ लिखा 65, क्लिक करते हैं एडिशन पे, तो ये अप्लाई तो हो नहीं रहा। क्यों नहीं हो रहा? क्योंकि ये जो एडिशन है वो क्या है, ये बटन है, और इस बटन के थ्रू मुझे इस पूरे प्रोग्राम को कॉल करना है, पूरे प्रोग्राम को कॉल करना है। तो यहाँ पे मैं क्या लिखूंगा कि जब भी इस बटन को आप क्लिक करोगे, यानी कि ऑन क्लिक, तब आप इस फंक्शन को कॉल करना। तो इस फंक्शन का नाम हमने लिख दिया ऐड और डबल कोट्स के क्लोज। अब यहाँ पे जैसे मैं इसे कंट्रोल एस करूंगा और यहाँ पे रिलोड करूंगा, लेकिन अभी भी ये जो प्रोग्राम है वो रन नहीं करेगा। मैंने किया 45, 65 और एडिशन, लेकिन अभी भी प्रोग्राम एग्जीक्यूट नहीं हो रहा। इसका क्या रीजन है, जबकि प्रोग्राम बिल्कुल ठीक है, सब कुछ मैंने इसमें लिखा हुआ है। तो इसका रीजन ये है कि javascript काफी केस सेंसिटिव है और अगर इसमें छोटी सी भी मिस्टेक हम कर देते हैं तो उसकी वजह से प्रोग्राम रन नहीं होगा। जैसे कि यहाँ पे मिस्टेक ये है कि यहाँ पे मुझे छोटे बी की जगह लिखना है बड़ा बी, तो मैंने यहाँ पे किया बड़ा B, document dot get element by ID, control S किया, यहाँ पे आए, रिलोड किया और मैं यहाँ पे लिखूंगा 45, 65 और यहाँ पे आंसर आ जाएगा। तो बेसिकली ये चीज ध्यान रखना, ये चीज इसीलिए आपको बताने के लिए रखी थी कि अगर आप जरा से भी मिस्टेक करते हो, लेटर की भी छोटी सी मिस्टेक होती है तो भी आपका कोड एग्जीक्यूट नहीं होगा। सो आई होप कि इस बात का आप ध्यान रखें। अब आते हैं दूसरे एरर पे कि अभी तो ठीक है एग्जीक्यूट हो गया, लेकिन अभी 45 65 आ रहा है, ऐड तो ये हुआ ही नहीं। तो ऐड क्यों नहीं हुआ इस बारे में बात करते हैं। बेसिकली इसके अंदर जो हमने वैल्यू उठाई, हमें इसे बताना पड़ेगा कि इसका फॉर्म, जो वैल्यू का फॉर्म है वो इंटीजर टाइप है, जिसके लिए हमें क्या लिखना है, यहाँ पे हमें लिखना होता है पार्श इंट, यानी पार्श इंटीजर। तो हम यहाँ पे ये कर देंगे, एंड में जाएंगे और यहाँ पे एक और ब्रैकेट क्लोज किया। मैं इसे बड़ा करके शो कर देता हूँ आपको ताकि देखने में आसानी हो।
तो ये हमने किया और यही सेम चीज हम करेंगे यहाँ पे। हमने किया पार्स इंट, ब्रैकेट शुरू और यहाँ पे किया ब्रैकेट को क्लोज, कंट्रोल एस करेंगे, इसको छोटा करते हैं, यहाँ पे आके रिलोड करेंगे। अब एक बार चेक करते हैं कि कोड एग्जीक्यूट हुआ या नहीं। 45, 65 एडिशन और आंसर आपके सामने। लेकिन यहाँ पे एक चीज का ध्यान देना है। देखो यहाँ पे क्या हो रहा है कि मैं इसे एक ही बार यूज कर पा रहा हूँ, मतलब एक बार मैंने वैल्यू लिखा और उसके बाद ये सब कुछ हट जा रहा है और फिर यहाँ पे आंसर आ रहा है। और जबकि मैंने जो आपको प्रैक्टिकल दिखाया होगा स्टार्टिंग में, उसमें मैं मल्टीपल टाइम इसे यूज कर पा रहा हूँ एज अ कैलकुलेटर। तो वो आप कैसे करोगे? देखो इसके लिए क्या करना है हमें कि हमें यहाँ पे एक आईडी लेनी पड़ेगी। क्या लेना पड़ेगा? एक कुछ भी ले लो आप, एच वन ले सकते हो, पी ले सकते हो। तो मैंने ले लिया पी आईडी इक्वल डेमो और यहाँ पे मैं इस पी को क्लोज करता हूँ। इसका मतलब भी मैं आपको समझाऊंगा कि ये क्या चीज़ है और इसे हम क्यों लिख रहे हैं। तो बेसिकली यहाँ पे आते हैं और हमने यहाँ पे क्या लिखा, हम यहाँ पे लिखते हैं document dot get element by ID और वो आईडी मैंने डाल दिया डेमो और यहाँ पे डाला dot inner H T M L equal sum. अब मैं कंट्रोल एस करूंगा, यहाँ पे आएंगे, रिलोड करेंगे, मैंने यहाँ पे लिखा 45, 65 और एडिशन, तो आंसर नीचे। मल्टीपल टाइम मैं इसे यूज कर सकता हूँ और मैंने किया एडिशन और आंसर यहाँ पे। अब इस चीज में क्या डिफरेंस है, हुआ क्या है एक्चुअल में समझते हैं इसको। देखो बेसिकली यहाँ पे क्या है कि ये जो कोड है वो पूरा एक ब्लॉक ऑफ कोड है। तो यहाँ पे जो पहले टर्म हमने लिखा था डॉक्यूमेंट डॉट राइट, उसमें क्या सीन था कि ये जितना भी कुछ लिखा हुआ है वो उस सबको हटा के, मतलब ये जितना सब कुछ लिखा है उन सबको एग्जीक्यूट करके एक फ्रेश स्क्रीन पे आ रहा था, तो ये सबको रिप्लेस कर रहा था। हमने यहाँ पे क्या किया, हमने एक पैराग्राफ ले लिया और हमने बोला कि सिर्फ इसको रिप्लेस करके, एक जगह तो चाहिए उसको कोड एग्जीक्यूट करने के लिए, तो हमने बोला कि सिर्फ इसको एग्जीक्यूट करो, सिर्फ इस वाली जगह को रिप्लेस करो और यहाँ पे आपका आंसर आना चाहिए। तो हम आंसर प्रिंट कराने के लिए क्या कर रहे हैं, इस पी की मदद ले रहे हैं। तो आप देखो यहाँ पे डेमो लिखा है हमने document dot get element by ID, यहाँ पे मतलब जो ये प्लेस है यहाँ पे वो जो रिजल्ट है वो आएगा, और वो किसकी मदद से आएगा, इनर एचटीएमएल की मदद से। और यहाँ पे जो इस सम है उसको हमने प्रिंट करा दिया है जिसमें हमने इक्वेशन की थी। तो इस तरीके से जो कोड है वो काम करता है। यहाँ पे दो मेन चीजें सीखी है आपने, एक क्या है पार्स इंट, जिसकी मदद से आप कोई भी इक्वेशन कर रहे हो, आपने ऐड का प्रोग्राम सीख लिया, माइनस का खुद बनाना, मल्टीप्लाई डिवाइड, ये प्रोग्राम आप खुद करके देखना। तो यहाँ पे पार्स इंट का मतलब है इंटीजर, जब भी आप वैल्यू को एज ए इंटीजर ट्रीट करना चाह रहे हो उसके लिए हम पार्स इंट का यूज कर रहे हैं। दूसरा टर्म क्या किया हमने यहाँ पे, हमने यहाँ पे देखा डॉट इनर एचटीएमएल का use, document dot get element by ID के साथ इनर एचटीएमएल, कि अगर हमें उसी स्क्रीन के नीचे मतलब किसी लेयर पे वैल्यू को प्रिंट कराना है तो उसके लिए हम इसका यूज कर रहे हैं ताकि हम उसे बार बार यूज कर सकें। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो कि अगर मैं ये यूज नहीं करता तो पहले मैं इसे एक ही बार यूज कर पा रहा था, बट अब मैं इसे मल्टीपल टाइम यूज कर पा रहा हूँ। सो आई होप कि ये टर्म आपको क्लियर हो गया होगा। आशा करता हूँ दोस्तों tutorial आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर दें। Thank you.